दिली बीजेपी नेता तजिंदर पाल सिंग बगगा के मामले में आज पंजाब और हर्याना हाई कोट में सुनवाए होई तजिंदर पाल सिंग बगगा के वकील अनिल महता ने बताया कि दिली बीजेपी नेता तजिंदर पाल सिंग बगगा की गिरफतारी पर रोक चार अग इनश्य करकार के अरजी पर आदालत में या एवजक्शन दाखिल करेंगे। दिद्ली बीजेपी नेता तेजंदर पाल सिंग बग्गा के मामले में आज हाइ कोट में क्या कारवाई हुई। इस मामले को लेकर खास बाचीत की हमारे समवादा था अनिल कुमार ने तजिंदर पाल सिंग बगगा के वकील अनिल महता से जिसका हमने विरोद किया और यह कहा कि इनका इस कीस से कोई लेना देना नहीं है तो कोट ने अगली तारिक फार अगस्त की है जिसमें हमें कहा गया है कि अब अपने objections weять कर सकते हैं आज की तो यही कारवाई है साथी में कोट ने ये भी कहा कि जो रोक उनके अरेस्ट पे चल रही है वो चलती रहेगी तो पंजाब सरकार पंजाब पुलिस उनको अरेस्ट नहीं करेगी तब तक दूसरी चीज हमने कोट को एक चीज और बताई कि पिछली बार उन्होंने कहा था कि वो इन्वेस्टिकेशन करने जाएंगे वहाँ पर उनके घर पे लेकिन एक महीना बीद गया है कोई इन्वेस्टिकेशन करने नहीं पहुंचा इसका मायना बलकुल क्लियर है कि जो कुछ कारवाई भी इन्जाब सरकार ने करी है वो राजनेती से प्रेरित होकर करी है अगर इतने ही वो उनको लगा कि कुछ बड़ा अपराद तेजिंदर सिंग बगगा ने किया है तो एटलीस उनको इन्वेस्टिकेशन दो जॉइन करानी चाहिए थी जो भी तक नहीं कराई गई मैता साथ ये पूरा मामला क्या है देखिए तेजिंदर सिंग बगगा ने अरविन केजरिवाल जी के एक बयान के उपर कुछ ट्विटर पर कमेंट्स किये थे कमेंट्स जो हुए वो दिल्ली में हुए केजरिवाल साब का पंजाब से कोई लिना देना नहीं है ना जाने क्यूँ पंजाब सरकार हरकत में आई और एक फेक सी कमप्रेंट तेजिंदर सिंग बगगा के खिलाफ यहां फाइल हुई उसके उपर तो इन पर भाव से एक्शन हुआ रातो रात उनको अरेस्ट करने के लिए पंजाब पुलिस दिल्ली पहुंची गैर कानूनी तरीके से कहीं पर भी उन्होंने कानून की प्रक्रिया को फालो नहीं किया गैर कानूनी तरीके से उनको अरेस्ट किया और लेकर उनको पंजाब की तरफ आ रहे थे सही मानने में तो उसे अपहरन कहा जाएगा विकोस तो कानूनी प्रक्रिया के अंतरगत नहीं आता है तेंदर सिंग बगगा की फैमिली ने उसके खिलाफ कंप्रेंट करी एफ़ाया दर्च की दिल्ली पुलिस ने हराना पुलिस के सेयोग के साथ पीपली में नाका लगाया तेंदर सिंग बगगा और जो गलत तरीके से उनको गिरफतार करके कुछ लोग जो पंजाब पुलिस की ड्रेस में थे लेके जा रहे थे उनको रोका गया वापिस तेंदर सिंग बगगा को दिल्ली ले जाया गया कुछ दूनों के बाद वापिस उनके नाम के अरेस्ट वारेंट्स मुहाली से वो इशू करवाते हैं साथ तारिक को जहां तो में लगते हैं साथ तारिक है और फिर उन अरेस्ट वारेंट्स के खिलाफ हम रात को कोट में जाते हैं ग्यारा सड़े ग्यारा बज़े बारा बज़े कोट उसका संग्यान लेता है और कोट उनकी अरेस्ट के उपर स्टे कर देता है ये फिलाल पूरा मामला है मैता जी जिस तरह भी आपने मताया कि चार अगस्त तक तेजिन्दर पाल सिंग बगगा की गृफतारी पर रोक जारी रहेगी तो चार तरीक को अधारत में क्या कारवाई हो सकती है दीए चार तरीक से पहले एक तो हम अपने अब्जेक्शन फाइल करने लग रहे हैं कि जो भी उन्होंने कंप्रेंट जो अप्लिकेशन फाइल करी है कुछ डॉक्यूमेंट प्लेस ऑन रिकॉर्ड करे हैं एक तो उसका हम अब्जेक्शन फाइल कर रहे हैं और दूसरा पंजाब सरकार ने भी जवाब करना है फाइल करना है वो भी तक नहीं आया है उसका इंतजार है देखते हैं क्या जवाब वो फाइल करते हैं नहीं तो बहस हो जाएगी ये थे मेरे साथ एड़ोकेट अनिल मैता इन्होंने बताया कि दिल्ली भाजपा नेता तिजंदर पाल सिंग बगगा के मामले में आज हाई कोर्ट में सुनवाई हुई और उनकी गिर्फतारी पर रोक चार अगैस तक जारी रहेगी अनिल कुमार टोटल न्यू चंडिकार